कांग्रेस के वरिशनेता राहुल गांधी की आर्च भदोही में होने वाली यात्रा को रद्ध कर दिया गया है और भदोही में होने वाले तमाम जनसभा और कारकरम को रद्ध कर दिया गया है भारत जोडो यात्रा के ताथ वारांची के बाद आर्च भदोही में राहुल गा यात्रा का कारवा भदोही जिले में पहुशना था मगर फिलाल अब ये कारवा भदोही में नहीं होगा बलकि कल यानी 18 फरवरी को दोपार 3 बजे से प्रयागराज से पुना इस यात्रा की सुरुवात की जाए गौर्तलब है कि UP में अपनी पकर को मजबूत बनाने के लिए कांग्रेस नेता राहुल गान्दी की मुझोद्गी में भारत जुडो यात्रा निकाली गई है भदोही के कंधिया रेल्वे क्राशिंग से जनपत की सीमा में राहूल गांधी की भारत जोडो यात्रा पर स्वागत किया जाना था इसके बाद भदोही शाहर के इंद्रा मिल चराहे पर मौझूद महात्मा गांधी की प्रतिमा पर मल्यापड करने का कारकरम था और यहाँ पर एक जनसभा का भी कारकरम था जिस जनसभा को राहुल गांधी संबोधित करने वाले थे इसके बाद निर्धारित कारकरम के तहट राहुल गांधी भदोही शहर के ज्यानपूर रोड पर मौजूज मुनसिल आर्गपूर गाउं में बनाए गए आस्थाई टेंट में रास्तरी बिच्राम करने वाले थे और उसके आगले दिन यानी 18 फरवरी को राहुल गांधी ज्यानपूर होते हुए गोपी गंज होते हुए प्रयागराज की तरफ उनका कारकरम होने वाला था मगर फिलाल भदोही में होने वाले इस कारकरम को रद्ध कर दिया गया है और राहुल गांधी वारांसी से वायनाथ के लिए निकल गये हैं और भदोही में होने वाले राहुल गांधी की यात्रा को रद्ध कर दिया गया है